नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। Congress ने उदयपुर में Chintan Shivir का आयोजन किया। तीन दिन तक चिंतन Congress के नेताओं ने की, लेकिन उसके बाद Congress की चिंता बढ़ती ही चली गई। लेकिन दूसरी तरफ Jaipur में भारतीय जनता पार्टी ने एक बैठक की, कार्यकारिणी की बैठक। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी उस बैठक को संबोधित किया और भारतीय जनता पार्टी के लिए अगले 25 सालों तक केंद्र में सरकार बनाने की रणनीति पर बातचीत की। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने जो बैठक की और चिंतन कार्यक्रम चला भाजपा का, उसमें पूरे हिंदुस्तान में राज्य से लेकर केंद्र तक सरकार में, सत्ता में भारतीय जनता पार्टी कैसे बनी रह सकती है और हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए भाजपा क्या-क्या कर सकती है, इन दोनों कार्यक्रमों पर चर्चा की गई, क्योंकि दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए थे। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि 400 सांसद, 18 राज्यों में सरकार, 1300 विधायक, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यहीं पर हम रुक जाएंगे, थक जाएंगे। 18 राज्यों में सरकार से नहीं होता है, नहीं केंद्र में 8 साल की सरकार से काम चल सकता है। इसके लिए अगले 25 सालों तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार होनी चाहिए, क्योंकि पहले के लोगों ने 50-60 सालों में देश को बर्बाद करके रख दिया है और उसको धीरे-धीरे बनाने के लिए अगले 25 साल तक भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में रहना जरूरी है। और इसके लिए यह भी जरूरी है कि भाजपा के नेता और कार्यकर्ता थके नहीं, रुके नहीं, आगे ही बढ़ते रहें। भाजपा ने इस चिंतन कार्यक्रम में, कार्यकारिणी की बैठक में कई योजनाएं बनाई है, जिसके आधार पर आगे 2024 का चुनाव पिछले से ज्यादा बहुमत से जीती जा सकती है। यही नहीं, अगले साल, इस साल के अंत में और अगले साल में होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए भी बड़ी रणनीति बनाई गई है। इस साल दिसंबर में दो राज्यों में विधानसभा का चुनाव होना है, एक है गुजरात और दूसरा है हिमाचल प्रदेश। दोनों ही जगह पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और Congress के साथ-साथ आम आदमी पार्टी की नजर इन दोनों राज्यों पर है।
हालांकि आम आदमी पार्टी और Congress दोनों ही इन दोनों स्टेट में कुछ कर नहीं पाएंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए जरूरी है कि बेहतर जीत इन दोनों स्टेट में हो सके। इसीलिए भाजपा ने हिमाचल प्रदेश और गुजरात दोनों के लिए अलग-अलग तरीके की प्लानिंग बनाई है। गुजरात में pm Narendra Modi और अमित शाह दोनों ये चाहते हैं कि इस बार Congress का जो पहले से थोड़ा-थोड़ा आधार बढ़ रहा था वो खत्म हो और Congress के लिए इसका इंडिकेशन हार्दिक पटेल की पार्टी से निकलने को लेकर देखा जा सकता है। यही नहीं, PM Modi ने जो कार्यकर्ताओं और नेताओं को संबोधित किया है उसमें कई अलग-अलग बातों का जिक्र किया, लेकिन उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यही थी कि भाजपा केवल शासन सत्ता के लिए नहीं आई है, इसका एक मिशन है और कमल को यहां तक पहुंचाने के लिए जो मिशन पुराने नेताओं ने बनाया था वो इतनी जल्दी खत्म होने वाले नहीं हैं। अब इस पूरे बैठक के दौरान जो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा उठा वो 2024 के लिए था कि 2024 के लोकसभा चुनाव में अलग-अलग प्रदेशों में कैसी रणनीति रहनी चाहिए और उसमें दक्षिण भारत की क्या भूमिका हो सकती है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से लेके नॉर्थ इंडिया तक भारतीय जनता पार्टी ने लगभग अपना परचम लहरा रखा है। नॉर्थ ईस्ट से Congress का सफाया हो चुका है और छोटी-छोटी पार्टियां जो नॉर्थ ईस्ट में है वो ज़्यादातर भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ी है और उन्हीं का भाजपा के साथ मिलकर सांसद, राज्यसभा और विधानसभाओं में जीत होती है। और ये 25 सांसद जो नॉर्थ ईस्ट से आते हैं उसमें Congress के अब कुछ भी नहीं है, Congress का एक भी सांसद नहीं है। नॉर्थ ईस्ट से Congress का पहले ही सफाया हो चुका है, लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी। किसी भी स्टेट में नॉर्थ ईस्ट के Congress की सरकार नहीं है। अब उसके बाद नॉर्थ इंडिया में कुछ रीजनल पार्टियों का अभी भी वर्चस्व है, वजूद है, जिसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी ने अलग-अलग रणनीति बनाई है और उसमें ममता बनर्जी को काउंटर करने के लिए एक बेहतर रणनीति बनाई गई है। ममता बनर्जी हालांकि विधानसभा में चुनाव जीत गई, तीसरी बार सीएम भी बन गई, लेकिन लोकसभा चुनाव में ममता बनर्जी को शिकस्त देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने बड़ी योजना बनाई है। और इसीलिए पिछले दिनों जब अमित शाह बंगाल के दौरे पर गए तो उन्होंने कुछ ऐसे नेताओं के साथ भी मुलाकात की जिनका जोश कमजोर होता दिखाई पड़ रहा था, जिनको लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व पश्चिम बंगाल में उन लोगों के ऊपर ध्यान नहीं दे रही है। और यही कारण है कि अमित शाह ने विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार पश्चिम बंगाल का दौरा किया और वहां के जो भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता हैं उनको एनर्जेटिक बनाया। इसके साथ-साथ ममता बनर्जी के भ्रष्टाचार के पोल खोलने के लिए अलग-अलग तरीके से कमेटियां बनाई गई है। और अब जो इस बीच ममता बनर्जी के कई सहयोगियों के ऊपर ईडी, सीबीआई के शिकंजे कस रहे हैं, उसके कारण भी टीएमसी को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। और ममता बनर्जी की जो महत्वाकांक्षा है तीसरे मोर्चे को लेकर कि वो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बन सकती हैं, वो भ्रम भी तोड़ने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने पश्चिम बंगाल पर विशेष ध्यान दिया है। उसके साथ-साथ उड़ीसा के लिए अलग रणनीति बनाई गई है और बिहार के लिए कुछ दूसरी रणनीति है, क्योंकि उड़ीसा में पटनायक भारतीय जनता पार्टी के साथ ठीक-ठाक संबंध में रहते हैं, इसलिए राज्यसभा में या कानून बनाने के लेकर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव में उनके समर्थन की भारतीय जनता पार्टी को जरूरत होती है। लेकिन लोकसभा चुनाव के समय भारतीय जनता पार्टी पटनायक के साथ ही लड़ेगी और यही कारण है कि उड़ीसा में भी अलग तरीके की रणनीति बनाकर लोकसभा चुनाव में बड़ी जीत की तैयारी की जा रही है। बिहार में भी नीतीश कुमार के साथ गठबंधन बनाने को लेकर चर्चा हुई, जिसमें ये माना जा रहा है कि 2024 तक नीतीश कुमार के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं किया जाए। इसीलिए धर्मेंद्र प्रधान को प्रधानमंत्री Narendra Modi, अमित शाह और jp nadda ने एक साथ मुलाकात करके बिहार भेजा था, नीतीश कुमार के साथ मुलाकात की थी और बिहार भाजपा के नेताओं को इसकी भनक नहीं लगने दी गई थी। ये सारी तैयारी 2024 को लेकर है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो विजयी रथ है वो दक्षिण भारत जाते जाते थोड़ा मंद पड़ जाता है। इसलिए इस बार अगले साल होने वाले तेलंगाना विधानसभा चुनाव की तैयारी भी जोर शोर से चल रही है और यही कारण है कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव घबराए हुए हैं और वो बार-बार भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, गुटबाजी कर रहे हैं। पिछले दिनों जब अमित शाह ने हैदराबाद में एक रैली की तो पूरा केसीआर का परिवार भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़ा हो गया। इसके पीछे का कारण यही था कि अब तेलंगाना में कांग्रेस टीडीपी का खतरा नहीं है, बल्कि केसीआर को भारतीय जनता पार्टी से बड़ी चुनौती मिलने वाली है, क्योंकि 2020 के दिसंबर में जो ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव हुआ था, उसमें भारतीय जनता पार्टी ने केसीआर को उसकी औकात बता दी थी। और यही कारण है कि आजकल केसीआर बौखलाए हुए हैं और दूसरे पार्टी के जो छोटी-छोटी पार्टियां हैं उनके नेताओं के साथ मुलाकात कर रहे हैं। उसमें उद्धव ठाकरे भी हैं, शरद पवार भी हैं, ममता बनर्जी भी हैं, और वो साथ लाने की कोशिश नीतीश कुमार को भी कर रहे थे। और ये सारी स्थितियां जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौतीपूर्ण रही थी और इसलिए अब विशेष तरीके का प्रोग्राम जो बनाया गया है वो साउथ इंडिया के लिए बनाया गया है। यहाँ तक कि केरल के लिए भी भाजपा ने जो प्लान बनाया है उसमें जो केंद्रीय मंत्री हैं उनको केरल दौरे पर भेजा जा रहा है। अभी स्मृति ईरानी को वायनाड भेजा गया था, जहां से Rahul Gandhi चुनाव लड़ते हैं और इस बार चुनाव जीते थे। इसीलिए केरल पर केंद्रीय मंत्रियों का विशेष ध्यान दिया जाना है। और अब भारतीय जनता पार्टी ने एक साइलेंट वोटर भी रखा है जिसके जरिए घरों में पहुंचा जा सकता है, जिसका इस्तेमाल उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव में किया गया था। और वहीं से भाजपा को एक बड़ा आइडिया मिला कि जो सरकारी योजनाएं हैं वो घर-घर तक पहुंचती है और उसका इस्तेमाल सरकार बनाने के लिए, लोगों को अपने साथ लाने के लिए किया जा सकता है। और इसमें न तो जाति होती है न धर्म होती है, क्योंकि हर वर्ग के लोग जिनको सरकारी योजनाओं का लाभ मिलता है वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार के साथ होते हैं और वो वोट देने के स्थिति में होते हैं। इसलिए Jaipur में भाजपा ने जो मंथन किया है और जो योजनाएं बनाई है, उससे लगता है कि अब 2024 में पिछले बार से ज़्यादा सीटें भाजपा को मिलेगी। और उदयपुर के Chintan Shivir में जो कांग्रेस का परिणाम सामने आ रहा है वो इसी तरह का आ रहा है कि कांग्रेस का कुनबा बिखर रहा है। हार्दिक पटेल बाहर जा चुके हैं, सुनील जाखड़ भाजपा में आ चुके हैं और हरियाणा में कुलदीप बिश्नोई जो हैं वो बगावत करने के कगार पर पहुंचे हुए हैं। हर जगह हर स्टेट में कांग्रेस बिखरी हुई दिखाई पड़ रही है और इसलिए भाजपा ने राजस्थान को चुना। ये सबसे बड़ा बड़ी बात है कि Congress ने चिंतन के लिए उस स्टेट को चुना जहां उसकी सरकार है। भारतीय जनता पार्टी ने कार्यकारिणी की बैठक के लिए उस स्टेट को चुना जहां उसे अगले साल चुनाव में जीत हासिल करना है। ये दोनों बड़ा अंतर रहा और इसलिए भारतीय जनता पार्टी के स्ट्रेटजी से Congress में अभी से ही बौखलाहट उत्पन्न हो गई है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।